कोरोना महमारी के कारण 22 मार्च को देश भर में जनता कर्फु का वाहन प्रथान मंत्री नैंद्र मोधी के ओर से किया गया था और कोरोना महमारी की समस्या को बढ़ते देख 25 मार्च से पूरे देश भर में लोगडाउन की घोशना की गई जिसके कारण रेलवे के परिचालन क को भी पूरे देश भर में बंद कर दिया गया आज करीब 180 दिनों के बाद भागलपूर से अब रिल का परिचालन सुरू होने की घोशना की जा चुकी यह इसके लिए से जाने वाली लॉक्डाउन के बाद सुरू होने वाली यह एक मात्र ट्रेन है यह पहली ट्रेन है हाला कि इस बीच में स्पेशल ट्रेन चली पर वह कोई नियमी ट्रेन नहीं थी और यह भी एक स्पेशल ट्रेन के रूप में जा रही है हाला कि यह बिक्रम सिला के स्टाइमि भागलपूर से दिल्ली जाने वालों की यहां पर भीड भी देखने को मिलेगी और इसको लेकर के हम आपको बता दे कि कल जब की ट्रेन का पली चालन यहां से सुरू होना है तो आज रेलवे की योड़ से पूरी तैयारी की आ चुकी है ट्रेन की साफ सफाई के साथ बोगी के या कोरोना से संब्धित कोई समस्या आने वाले समय में ना हो इसको लेकर के विशेश ध्यान रेलवे की ओर से रखा जा रहा है और तैयारी पूरी कर ली गई है आज साफ सफाई के साथ भागलपूर रेलवे प्रबंधन की ओर से डियारम के आदेश से यह सारी तैयारी की तिया कि ये नोटिफिकेसन जारी हुआ था, जो भागलपूर से या खुलने वाली एक मात्र वो डिल्ली के लिए वो भिक्रम सिला ट्रेन के समय से खुलेगी और भागलपूर says डिल्ली के लिए रवाना होगी और जिससे की हाला कि लोगों को काफी राहत भी मिलने के हमने आपको बताया था कि दस थारिक से यहाँ पर टिकट कॉंटर खोला गया था जिससे की टिकटों की बुकिंग लोगों ने शुरू की और इसमें एक चीज यह खास करके यह दिशानिर्देश दिया ग सके हला कि तेजी से कुरोना में हमारी मरीजों की लगातार देश में संख्या बढ़ती जा रही है लेकिन इसके बावजूद जन जीवन को समान ने करने के लिए ट्रेनों का परिचालन भी सुरू किया जा रहा है और इसी कड़ी में भागलपूर से भी यह ट्रेन बाहर जा रहे हैं कि ट्रेन की शुरुवात की जाए लेकिन बहराल यह लोगडाउन के बाद यह पहली ट्रेन होगी जो भागलपूर से सनिवार को स्पेशल ट्रेन के रूप में रवाना होगी दिल्ली के लिए केमरा परसन सलमान अनवर के साथ रवी संकर सिनास्थिल टीवी भागल पर notions प्लेपन जान अनवर लेकिन रवी जार बटयार प्रिकल के लिए के सिनास्थिल टीवी ट्रेन के लिए अनवर लिए भागलपूरूर यह लोगा होगी कि रवालपूर बिया हैं कि दो बाद एक जो बाद टुम एक लोगलपूर खनल इंवर और यह भागलपूर जह ए